Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa ki Rasoi. तो आज हम हमारी रसोई में कृष्ण भगवान के बर्थडे के cake की रेसिपी लेके आए हैं। अगर फ्रेंड्स आपके घर पे बाल गोपाल लाए हुए हैं और आप उनका बर्थडे सेलिब्रेट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। बहुत ही सिंपल और इजी वे में हम आपको ये cake बनाना बताएंगे। वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल प्रेस करना ना भूलें और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ले लेंगे एक बाउल और बाउल के अंदर हम डाल देंगे ड्रिंकिंग सोडा। हमने यहाँ पे ड्यूक सोडे का इस्तेमाल किया है, तो आधे कप के करीब जो है हम यहाँ पे ड्रिंकिंग सोडा ले लेंगे। नाप तोल के सारे टिप फॉलो करते हुए बनाइए। अब हम यहाँ पे लेंगे पचास ग्राम के करीब जो है बटर। सौ ग्राम का अमूल का बटर का पैकेट आता है, उसमें से मैं यहाँ पे आधे बटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आधा कप हम यहाँ पे ले लेंगे कंडेंस मिल्क। कंडेंस मिल्क या फिर आप मिल्क मेड भी ले सकते हैं। कंडेंस मिल्क सिर्फ तीन ingredients से तीन मिनट पे घर पे कैसे बनाते हैं उसका वीडियो भी आपको हमारे चैनल में मिल जाएगा। तो इन सारे ingredients को कर देंगे मिक्स। अब हम रखेंगे इसके ऊपर छन्नी और छन्नी में डाल देंगे एक कप के करीब जो है maida और एक चौथाई कप हम यहाँ पे लेंगे coco powder. हम चॉकलेट cake बना रहे हैं फ्रेंड्स। एक टीस्पून यहाँ पे baking powder. इस तरह से उंगली घुमा के जो है आपको सारे सामान को लेना है। तो एक टीस्पून baking powder और आधा टीस्पून baking soda. इन सारे ingredients को जो है हम इसके अंदर अच्छे से छान के ले लेंगे। ingredients सारे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहाँ से नोट डाउन कीजिए फिर बनाइए। इसे हम इससे मिक्स कर देंगे क्योंकि इसमें कोई भी लम्स नहीं रहना है। और ध्यान रहे cake बनाते समय बैटर को जो है ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। तो ये देखिए मिक्स हो चुका है। एक स्पैचुला लीजिए, फिर इस तरह से चार बनाइए या फिर इसे तरह से कट लगाना है। ज़्यादा बैटर को मिक्स नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना है, वरना cake जो है आपका हार्ड बन जाता है। तो इस तरह से हम cake के बैटर को रेडी कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे जो है बैटर को रेडी कर दिया है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक गोल टिन। इसके नीचे मैंने बटर पेपर बिछा दिया है और बटर पेपर को भी जो है मैंने तेल से ग्रीस कर लिया है। आप तेल या घी या बटर किसी से भी ग्रीस कर सकते हैं। अब इस बैटर को जो है इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। कढ़ाई में, कुकर में, तंदूर में कैसे बनाते हैं सारे वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो इस तरह से टैप करके इवनली फैला लेंगे। अब हम इसे ओ टी जी में बेक होने के लिए रख देंगे। तो मैंने यहाँ पे एक सौ अस्सी डिग्री के लिए दस मिनट के लिए प्री हीट कर दिया था ओ टी जी को। फिर मैंने इसे एक सौ अस्सी डिग्री पे तीस मिनट के लिए cake को बेक कर दिया है। तो ये देखिए इस तरह से हम cake को जो है चेक कर लेंगे।
टूथपिक अगर सूखा आ रहा है तो इसका मतलब cake आपका परफेक्टली बेक हो चुका है। डाउट है तो कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं फ्रेंड्स। अब मैंने जो है इसकी लेयर कट कर दी है। लेयर कट कैसे करते हैं, मेरे पास कटर है, मैं उससे करती हूँ, आप चाहे तो धागे से भी कर सकते हैं। ये है फ्रेंड्स चॉकलेट गनाश। तो चॉकलेट गनाश कैसे बनाते हैं, डबल बॉयलर से कैसे बनाते हैं और ओ टी जी में कैसे बनाते हैं, ये वीडियो भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। डार्क कंपाउंड और अमूल फ्रेश क्रीम दोनों सेम मात्रा में लेना है और उसे गर्म कर लेना है। ये फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने व्हिपिंग क्रीम को जो है व्हिप करके ले लिया है। अब हम लेंगे टर्निंग टेबल और इसके ऊपर रख देंगे बेस, और बेस के ऊपर हम थोड़ा सा यहाँ पे क्रीम लगा लेंगे। ये व्हिपिंग क्रीम को इस तरह से लगाने से जो बेस हम रखेंगे यानी कि जो cake की लेयर रखेंगे वो हिलेगी बिल्कुल नहीं। तो इसके ऊपर जो हमने कट करके रखी है, तो जो ऊपर वाली लेयर थी उसे हम उल्टा करके नीचे की ओर रखेंगे और इसके ऊपर डाल देंगे सादा नॉर्मल पानी। पानी डालने से फ्रेंड्स क्या होता है ना कि ये एकदम जूसी बनी रहती है, cake आपकी ड्राई ड्राई नहीं लगती है। तो इसके ऊपर जो है मैं इस तरह से चॉकलेट गनाश को जो है पोर कर दूंगी। आप इसके ऊपर कुछ भी लगा सकते हैं, यानी कि आप व्हिपिंग क्रीम के अंदर जो है चॉकलेट गनाश को पोर करके या फिर डार्क कंपाउंड को मेल्ट करके व्हिपिंग क्रीम के अंदर डाल के आप इस टाइप से भी बना सकते हैं। अब मैं इस तरह से लेयर को रख दूंगी। तो सेम प्रोसीजर से इसके ऊपर भी थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी ना तो आपको ज़्यादा डालना है ना ही कम डालना है। अब मैंने यहाँ पे पाइपिंग बैग में जो है क्रीम को भर लिया है। मैं आपको बहुत ही आसान और सिंपल तरीका बता रही हूँ। आप कोई भी पाइपिंग बैग में इस तरह से भर लगाने की ज़रूरत नहीं है और इस टाइप से आपको जो है क्रीम पूरे cake के ऊपर फैला लेना है। इससे क्या होता है ना फ्रेंड्स कि आपको जो है क्रीम इवनली इसके ऊपर आता है। तो इस तरह से हम सारे cake के ऊपर जो है क्रीम को पाइपिंग बैग की हेल्प से लगा लेंगे। वीडियो अच्छे लगते हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और बेल बटन प्रेस करने से फ्रेंड्स नए नए वीडियो के मैसेज आप तक पहुंचते जाएंगे। डाउट है तो शेयर कर सकते हैं। इजी इजी रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। cake कैसे सजाना है ये आप पे डिपेंड करता है। अगर आपके पास इस टाइप का स्क्रैपर है तो ठीक है, अगर नहीं है तो कोई भी आप थिक ट्रांसपेरेंट कवर को ले सकते हैं और उससे भी आप जो है आइसिंग कर सकते हैं। या फिर हम आपको एक बहुत ही इजी टिप बताते हैं, पैलेट नाइफ को जो है गर्म पानी में डिप कीजिए, फिर इस तरह से लगाएंगे तो आपका cake की आइसिंग जो है परफेक्ट होगी। अब मैंने यहाँ पे ये कृष्ण भगवान के मोर पंख की जो है दो कटिंग करके पेपर ले लिए हैं, मैं इसके ऊपर इस टाइप से लगा लूँगी।
ताकि जब भी आप cake कट करें इन स्टिकर्स को निकाल सके। एक मैंने यहाँ पे बांसुरी लगा ली है। अब मैं इसे थोड़ा सा और अलग तरीके से डेकोरेट कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे स्टार नोजल लिया है और इस टाइप से, यानी कि जो लहरें होती है ना फ्रेंड्स, उस टाइप से मैं cake के कॉर्नर में जो है इस टाइप से डिज़ाइन कर लूँगी। cake की आइसिंग पूरी आप पे डिपेंड करती है कि आपको किस टाइप से करनी है। अगर आप इसमें कोई भी कलर ऐड करना चाहते हैं तो व्हिपिंग क्रीम के अंदर कलर ऐड करके भी आप cake बना सकते हैं। तो ये देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है ना फ्रेंड्स। अब मेरे पास जो है ये पाउडर कलर है, तो थोड़ा सा येलो पाउडर कलर को जो है मैं इसके ऊपर जो नीचे मैंने डिज़ाइन की है ना उसके ऊपर थोड़ा सा इस टाइप से स्प्रिंकल कर दूंगी। तो ये मैंने देखिए स्प्रिंकल कर दिया है। अब मेरे पास एक गोल्डन बॉल है, इनको मैं इस टाइप से लगा लूँगी थोड़ी थोड़ी डिस्टेंस पे। वीडियो फ्रेंड्स कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और मेरे प्यारे भाई बहनों को जय श्री कृष्णा। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल प्रेस करना ना भूलें। बहुत सारी इजी इजी cake की रेसिपी आपको हमारे चैनल में मिल जाएगी, तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में।